Hello everyone, welcome to our channel. तो इससे पहले मैम ने रिव्यू दिया था अपनी मदर के रिगार्डिंग, फिर उसके बाद लास्ट वाली ओपीडी में आंटी जी पे आए थे, उन्होंने रिव्यू दिया था कि वो बिल्कुल ठीक हो गए हैं। और जब मैम को ये लगा कि अब मदर में इम्प्रूवमेंट है तो इन्होंने फिर जब ट्रस्ट बिल्डअप हुआ तो अब अपना treatment स्टार्ट किया है। हेलो मैम, तो आपने यहाँ पे treatment स्टार्ट किया कौन से बीमारी का?
हाय। अच्छा, एक्चुअली मेरे को ना PCOD काइंड ऑफ मतलब मेरे को कंफर्म नहीं था, बट था कि मेरे पीरियड्स मतलब टाइम से नहीं आ पा रहे थे लास्ट एक साल से।
हम्म, ठीक है, हाँ ठीक है, ठीक है।
तो फिर बहुत ज़्यादा उसकी वजह से मुझे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होने लगी, हेयर फॉल होने लगे, वाइट भी हेयर होने लगे।
हम्म हम्म हेयर
तो उसकी वजह से फिर मैंने मैम से डिस्कस किया, तो मैम ने फर्स्ट मंथ में मेरे को दवाइयाँ दी और उसके बाद उन्होंने बोला था जब नेक्स्ट मंथ में आओगे तो आप अल्ट्रासाउंड की रिपोर्ट भी लेके आना।
हम्म हम्म
तो वो जब मैं आई फर्स्ट मंथ में के बाद जब सेकंड मंथ में आई, रिपोर्ट्स मैम को शेयर करी तो रिपोर्ट्स बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं थी, बट मैम ने श्योरिटी मतलब बोला कि सिक्स मंथ बाद आपकी रिपोर्ट्स एकदम नॉर्मल रहेंगी।
हम्म
तो जो मेरा सेकेंड मंथ आया वो एकदम मतलब डेट टू डेट आया है।
हम्म हम्म।
हाँ, तो ये चीज़
अच्छा अच्छा, जैसे इससे पहले क्या आपने कहीं और treatment लिया था?
हाँ, पहले मैंने लिया है, मुझे क्योंकि स्टार्टिंग से ही प्रॉब्लम रहा है तो मैंने लिया है, काफ़ी जगह का लिया है।
ओके,
बट वही होता है कि बीच में मतलब कुछ टाइम तक आपने दवाइयाँ खाई, फिर स्किप हो गया, फिर आपने मतलब वही है कि आप तब तक दवाइयाँ खा रहे हो तो वो जब तक चल रहा है, और वो पूरा एलोपैथी treatment रहता है।
हाँ हाँ, जब तक ठीक है। और अच्छा, और कितने सालों से आपको प्रॉब्लम थी?
ये तो मेरे को मतलब मैं बोल रही हूँ जब से मुझे स्टार्टिंग है कि आई थिंक मुझे इलेवन ट्वेल्थ में शायद स्टार्ट हुए होंगे, तो तब से ये प्रॉब्लम है।
ओके, तब से इतनी प्रॉब्लम थी।
हाँ, तब से ये प्रॉब्लम है।
और तब से लेके अब तक आपने कितना पैसा लगा दिया होगा एलोपैथी में या कहीं पर भी, कितना पैसा एक अप्रोक्स आप कुछ बता सकते हो?
हाँ हाँ। एलोपैथी में तो ऑलमोस्ट मतलब ज़्यादा ही जाता है, क्योंकि उनके तो सबसे पहले होता है कि आप पहले तो टेस्ट ही कराओ, रिपोर्ट्स मतलब दवाई वो बाद में देते हैं, पहले टेस्ट कराते हैं।
टेस्ट, हाँ ठीक है।
तो यहाँ पे क्या था कि फर्स्ट मंथ मैंने मैम ने दवाई दी, उसके बाद में हमने बोला कि वो कंफर्म होने के लिए ना कि PCOD है नहीं है, तब वो चीज़ कंफर्म हुई अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट से।
हम्म हम्म। अच्छा, मतलब पहले कंफर्म नहीं था कि PCOD है, पहले सिर्फ आप ऐसी मेडिसिन ले रहे थे?
हाँ, क्योंकि ऐसे ऐसे किसी डॉक्टर ने बोला भी नहीं था कि
अच्छा, मतलब इतने सालों से PCOD होने पे किसी डॉक्टर ने बोला ही नहीं कि PCOD है।
हाँ, नहीं नहीं नहीं, ऐसे नहीं बोला है।
अच्छा, वो आपको सिर्फ हार्मोन्स दिए जा रहे थे उस टाइम।
हाँ हाँ।
अच्छा, और आपसे मैं एक सवाल ये पूछूँगा कि जो आपने डॉक्टर से कंसल्ट किया वो आपने मेरठ में ही किया या फिर दिल्ली, गुड़गांव, वहाँ भी?
मैंने मेरठ में ही किया है, मेरठ में किया है।
मेरठ। अच्छा, और जब आप यहाँ पे आए तो जैसे आपकी मदर ठीक हुए तो आपका एक ट्रस्ट बिल्डअप हुआ, लेकिन इससे पहले जब और आप जहाँ पे भी जा रहे थे तो क्या डॉक्टर्स ने बोला था कि ये ठीक हो सकता है?
हाँ। नहीं, वो बोलते हैं कि देखो आपको ना थोड़ा टाइम तक रेगुलर आपको दवाइयाँ खानी पड़ेंगी, उसके बाद दूसरा है कि आपको पहले वही वेट भी लूज़ करना पड़ेगा उस, क्योंकि वेट आपका मतलब है, ओवर वेट है आपका, और थोड़ा आपको खाने पीने में ये सारी चीज़ें करनी पड़ेंगी।
हम्म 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 हम्म
बट मतलब ऐसे श्योरिटी नहीं दिखाई है कि हाँ आपके इतने टाइम बाद ऐसे रिपोर्ट्स नॉर्मल होगी या इतने टाइम बाद। और फिर ये भी नहीं है कि आपको नेक्स्ट मंथ में सेम डेट पर भी आ गया है।
हम्म हम्म, अच्छा, हाँ हाँ, सेम।
तो इस बार ऐसा हुआ कि जो मेरा फर्स्ट मंथ था वो सेम डेट पर, और नेक्स्ट वाला भी जो मंथ आया वो भी सेम डेट पर है।
सबसे तो हैरानी की बात यह है कि अल्ट्रासाउंड ही नहीं करवाया उन्होंने, रिपोर्ट्स ही नहीं वो करवाई, सिर्फ वो हार्मोन्स देते रहे।
हाँ हाँ।
अच्छा, जब आप यहाँ पे आए, आपने ये मेडिसिन्स कंज्यूम करनी शुरू की, तो आपको अंदर से कैसा फील हो रहा है? मतलब क्या अब आपको लाइट फील हो रहा है, जो आपका हेयर फॉल था और सारी जो प्रॉब्लम्स थी PCOD के अलावा, क्या आपको उनमें रिलीफ है?
हाँ, अभी हेयर फॉल में थोड़ा मुझे रिलीफ है, हेयर फॉल में रिलीफ है।
थोड़ा रिलीफ है।
हम्म।
अच्छा, और अभी जो आपको मतलब अंदर से फील हो रहा है वो लाइट फील हो रहा है, अब कॉन्फिडेंस आ रहा है?
हाँ। क्योंकि क्योंकि नेक्स्ट मंथ अगर आपको नहीं आया, मतलब आपके अगर पीरियड्स टाइम से नहीं आया तो आपको तो वैसे ही स्ट्रेस हो जाता है।
हाँ, स्ट्रेस हो जाता है।
हाँ, तो अभी तो मेरे साथ मतलब है कि रेगुलर है, मतलब दो, अ, टू मंथ से, तो वो एक स्ट्रेस नहीं है।
ठीक है। और फिर एक ये ट्रस्ट फैक्टर भी इसलिए बिल्ड हो गया था क्योंकि मदर यहीं पे ठीक हुए हैं तो यहाँ पे हो सकता है।
हाँ, हाँ। और फिर मैम ने जो फर्स्ट डे मतलब रिपोर्ट देखने वाला कि छः महीने वो एकदम आपका क्लियर हो जाएगी, तो वो मैं वो इतने मतलब है मुझे श्योरिटी कि वो छः महीने बाद रिपोर्ट्स नॉर्मल आएंगी।
आप मेरठ से हैं तो मैं आपको एक किस्सा शेयर करता हूँ।
हाँ।
अ, हम ना एक दो एन जी ओज़ के साथ भी जुड़े हुए हैं, तो हम वहाँ पे भी पॉडकास्ट वगैरह करते हैं। तो बहुत सारे केसेस, और मैं सिर्फ ये यहाँ पे मैं पर्टिकुलरली यूपी के बारे में बात नहीं कर रहा, मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ विलेजेस की, जो कि PCOD के जो केसेस हैं वहाँ पे उसकी वजह से डाइवोर्स के केसेस बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हो रहे हैं, क्योंकि वहाँ पे जो हस्बैंड है वहाँ पे क्योंकि प्रेगनेंसी में भी इशू आता है, तो फिर उस टाइम पे हस्बैंड्स क्या कर रहे हैं कि डाइवोर्स के लिए या फिर वही मायके में बार बार फ़ोन करके परेशान करना कि आपने अपनी लड़की हमें बीमार दे दी, ये सब इशू बहुत ज़्यादा आ रहे हैं।
हाँ।
और जो एक चीज़ है कि एलोपैथी में इसका इलाज नहीं है, डॉक्टर साफ कह देते हैं जब तक आप दवाई लोगे तब तक आप ठीक होगे। अब हस्बैंड्स ये ब्लेम कर रहे हैं कि मैं पूरी ज़िंदगी थोड़ी ना इलाज करवाऊंगा, और ये इतने सारे केसेस डाइवोर्स के इंक्रीज़ हो रहे हैं।
हाँ।
लेकिन आज आपके सामने मैम बैठी हैं कि PCOD जड़ से ठीक हो सकता है। मैं आपको, आप तो क्योंकि देखिए हमारे बहुत पुराने क्लाइंट हैं, ठीक है, आपकी मदर का यहाँ पे treatment चला है, हम इतना ज़्यादा इशू फेस कर रहे हैं इस टाइम पे कमेंट सेक्शन में खासकर लोग ये कमेंट करते हैं कि आप तो ना ऐसे ही किसी को बिठा के वीडियो शूट कर रहे हो तो ये ठीक हो ही नहीं सकता।
नहीं, नहीं। मेरी मदर इवन उनका अभी क्या था लास्ट टाइम से उनको थोड़ा वीकनेस रहती है, तो मैम ने वेद अमृत उनको टैबलेट्स दिए हैं, तो वो उनका लास्ट वीक से उनका कहना स्टार्ट है मेरी दवाइयाँ ख़त्म होने वाली है, मेरी दवाइयाँ ऑनलाइन मंगाओ, मेरी दवाइयाँ।
हम्म, हम्म। हाँ।
तो बोला मैंने नेक्स्ट वीक जाऊँगी मैं लेके आऊँगी। तो अभी उनको ऐसा रहता है कि नहीं मेरी दवाइयाँ टाइम मतलब एक दिन का भी गैप नहीं होना चाहिए, क्योंकि वो उस चीज़ से ठीक हो रही है, उनको रिलीफ मिल रहा है। लाइक जैसे उनको क्या हो गया था कि वीकनेस की वजह से उनको छोटी छोटी गांठें हो गई थी सर में।
हम्म, हम्म, हम्म,
अब लास्ट एक मंथ से उनके जो सर में छोटी छोटी जो गांठें थी ना उनमें बहुत फ़र्क हुआ है, मतलब वो बहुत लाइट हो गई हैं। अभी मैं उनसे फ़ोन करके पूछ रही थी यही चीज़ कि वो आपका रिलीफ हुआ है उसमें नहीं हुआ है, बोला कि बहुत रिलीफ हुआ है।
हम्म,
वो छोटी मतलब जैसे छोटी छोटी हुई थी वो विटामिन डी वगैरह की वजह से किसी वजह से हुआ था, तो मैम ने विटामिन डी दिए थे और साथ में वेद अमृत दिया था।
हाँ, समझ गया मैं। वेद अमृत का आप एक बार मेरे को रिव्यू बताएंगे?
वेद अमृत का तो बहुत अच्छा रिव्यूज़ है।
तो
लाइक इवन मैंने उसका जो वो है ना पैकेट है तो उस पर सब कुछ लिखा हुआ है, वो मैंने अपने बैग में ही रखा हुआ है कि मेरे से कोई पूछे तो मैं एटलीस्ट बताऊं कि इसके अंदर क्या क्या चीज़ें हैं, तो वो कितना फ़ायदा भी करेगा इवन।
पैकेट, हाँ। हाँ। <laughs> हाँ जी। हमारा जो वेद अमृत का रिव्यू है ना वो बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग आ रहा है। जैसे जो आपने बताया कि मदर में वीकनेस आ रही थी, अगर आपके उससे ये सारा रिलीफ ही वेद अमृत से आ रहा है सारा, ठीक है।
हाँ। हाँ, उसमें काफ़ी रिलीफ है।
और मतलब एक आखिरी क्वेश्चन मैं आपसे पूछूंगा, क्योंकि मैं आपसे ये तो नहीं पूछूंगा कि treatment एक्सपेंसिव है या dr. upasana Vohra के बारे में बताइए। मैं सिर्फ आपसे ये पूछूंगा कि जो लोग विश्वास नहीं करते, कहते हैं कि PCOD ठीक हो ही नहीं सकता है, आप उनको क्या कहना चाहेंगे? क्योंकि मैंने आपको बताया जो भी हम प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं कमेंट्स में, डीएम्स में, कि ये ठीक हो ही नहीं सकता है।
नहीं नहीं, ये क्यों नहीं हो सकता, क्योंकि एक्चुअली मैं एक आपकी चीज़ को एक शेयर करती हूँ। मैंने मेरठ में ही एक डॉक्टर को दिखाया था, वो एक गायनिक है, वो काफ़ी अच्छी गायनिक है।
हम्म,
और तो उस टाइम पे मेरे को जैसे नई पीरियड्स रेगुलर हो रहे थे, सो मेरा एज भी I am thirty one, सो अब शादी अभी नहीं हुई है, तो उन्होंने बोला कि नहीं तुम्हें अभी शादी कर लेनी चाहिए, आपका एज काफ़ी हो गया है और दूसरा है आपको पीसी मतलब ये प्रॉब्लम भी है आपको कि आपके कंटिन्यू नहीं होते हैं, तो आपको शादी करनी चाहिए।
हम्म, हम्म,
मैंने बोला नहीं अभी अभी नहीं करना है भाई शादी। तो उन्होंने इस चीज़ को बोला कि इस चीज़ के लिए आपको बाद में फेस करना पड़ेगी बहुत सारी चीज़ें।
अच्छा वो अच्छा एक लास्ट क्वेश्चन कि ये मेल थे या फीमेल थे डॉक्टर?
हाँ, ये चीज़ डॉक्टर मुझे बोल रही है कि आप शादी करो। फीमेल थी और वो।
चलो ठीक है, मैं आप कुछ कमेंट खैर इस बारे में तो नहीं करना चाहूँगा।
हाँ। हाँ, तो वो चीज़ मुझे बहुत मतलब उनका वो लगा था कि आप एक फीमेल हैं मतलब हैं तो आप उसका treatment दीजिए ना, मुझे दूसरा सॉल्यूशन क्यों दे रहे हो उस चीज़ का।
ठीक है, thank you so much ma'am, आपने बहुत अच्छा रिव्यू दिया एंड I hope कि आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे।
हाँ।
ठीक है, बस आप विश्वास रखिए।
हाँ, वो श्योर हूँ मैं। हाँ जी।
मैं हमेशा बोलता हूँ कि पेशेंट तभी तक पेशेंट रहता है जब वो पेशेंस नहीं रखता है।
पेशेंस रखता है, राइट। हाँ।
ठीक है, thank you. सो आपने हमारे क्लाइंट का रिव्यू सुना, I hope कि अब आपको मोटिवेशन मिली होगी। PCOD, पिगमेंटेशन या कोई भी बीमारी है वो ठीक हो सकती है। मैम ने बताया वेद अमृत के बारे में। आप एक बार हमारा वेद अमृत ऑर्डर करके देखिए, मैं आपको ये कह रहा हूँ आप अपने पूरे परिवार को वेद अमृत देना शुरू कर दोगे। उसमें मतलब इतने सारे विटामिन सब कुछ हमने मिक्स कर रखा है कि वो ना आपको पूरे दिन एनर्जेटिक रखेगा। और सबसे अच्छी बात है कोई प्रिजर्वेटिव, कोई भी ऐसे उसमें केमिकल्स वगैरह जो आपकी बॉडी को हार्म करें, वो उसमें कुछ भी नहीं है। इस नंबर पर संपर्क कर सकते हैं अगर आपको treatment लेना है, विज़िट करना है आपको हॉस्पिटल में, तो ये एड्रेस है। Thank you so much.